कि जिस समय आप निर्णय लेते हैं उसी समय आपका भाग्य का निर्माण भी हो रहा होता है। निर्णय अगर गलत है तो दुर्भाग्य का चुनाव किया जा रहा है, निर्णय सही है तो सौभाग्य का चुनाव किया जा रहा है। आप अपना भाग्य निर्माण कर रहे हैं। जगदम्बा माँ की कृपा से आपको सुबुद्धि की प्राप्ति होती है। निर्णय लेना दो चीज़ों पर निर्भर करता है, आपकी अक्ल और आपका अनुभव, आपका तजुर्बा। तजुर्बे के अनुसार, एक्सपीरियंस के अनुसार आप डिसीजन लेते हैं और जैसी आपकी समझ होती है उसके अनुसार आप निर्णय लेते हैं। डिसीजन जितने अच्छे होंगे उतना आदमी सफल होता जाएगा। यदि हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में सफलताएं आएं तो ये बात ध्यान रख लेना, निर्णय लेना सीखें, डिसीजन लेना सीखें। और यह सब कृपा कैसे मिलती है, इस सब पर विचार करेंगे। यह भी विचार करेंगे जिन लोगों ने विपरीत परिस्थितियों में भी ठीक निर्णय लेकर, दुनिया विरोध में थी और निर्णय लेकर उस पर अड़े रहे, निश्चित रूप से उन्होंने इतिहास ही नहीं बदला, युग बदल दिया। आप भी अगर चाहते हैं कि आपका जीवन अब तक जो भी कुछ रहा था, लेकिन अब कुछ कमाल हो जाए, तो सही निर्णय लेना सीख जाइए। बुद्धि, अनुभव, गुरु कृपा, इष्ट देव की कृपा यदि आपके साथ है, निर्णय सही होंगे, जीवन आनंद से भरपूर होगा, निश्चित रूप से होगा। भगवान ने आपको बहुत क्षमता दी, लेकिन हम ऐसे लोगों के साथ रहते हैं जो हमें बढ़ने ही नहीं देते। हम ऐसा जीवन जीते हैं कि जिसमें जो होना है बस किस्मत देगी, जो होना है किस्मत में होगा मिल जाएगा, यही कर सकते थे, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। करना तो चाहते हैं, कोई करने नहीं देता। अच्छे घर में जन्म लिया होता, साथ देने वाले लोग होते तो ज़रूर कुछ कर लेते। हम कोई न कोई बहाना करके अपने आप को ढकने की कोशिश करते हैं। और धार्मिक सत्संग भी मनोरंजन का माध्यम बना करके घर आ जाते हैं, नाचे कूदे घर आ गए। जहाँ से जिंदगी मिलनी चाहिए, प्रेरणा मिलनी चाहिए, जीवन में क्रांति घटित होनी चाहिए, उसको भी मनोरंजन का साधन बना लिया।
आप यहाँ बैठे हैं, मैं कोई katha सुनाने आया हूँ और आप सुनने आए, बात इतनी नहीं है। katha वह है जो व्यथा भी हरे और जीवन में परिवर्तन लाए। जहाँ आने के बाद आपका जीवन दो भागों में बढ़ जाए, सुनने से पहले, सुनने के बाद। पहले ये थे, अब ये होने जा रहे हैं। ये बात घट जानी चाहिए। और इसमें ये रोना नहीं रोना, हमारी तो उम्र हो गई, अब तो शरीर भी ठीक नहीं रहता। अकेला आदमी क्या कर सकता है? जिन्होंने किया अकेले नहीं किया, जो भीड़ के साथ चला वो भेड़ बकरियों की तरह रह गया, और जिसने शेर की तरह जीना शुरू किया वो दुनिया में जरूर कुछ करके गया।